नमस्कार दोस्तों, मैं मलिक zs malik team की तरफ से आप सभी का धन्यवाद करता हूं कि आप लोगों ने इतना प्यार दिया और हमने asiatelecom Devratn sir के साथ मिलके एक गिववे निकाला था माइक्रोस्कोप का। तो उसमें जो माइक्रोस्कोप निकला है वो सोफिया बी करके एक हैं जिनका सर ने अनाउंसमेंट वीडियो भी रिलीज किया था अपने चैनल पे। तो हम उन्हें जो है एक गिववे की माइक्रोस्कोप भेजने वाले हैं। तो हम आपको दिखा देते हैं कि आखिर उन्हें क्या जाने वाला है और फिर उनसे भी रिसीविंग लेंगे हम इस चीज के बारे में। तो आइए हम अनबॉक्सिंग करते हैं उनकी। ये हमारी माइक्रोस्कोप है Z S seven zero five zero B, यानी कि थ्री डी वाला जेड एस सत्तर पचास बी मॉडल ये आ, हमारा है। तो हम उन्हें इस बार ये माइक्रोस्कोप जो है बिल्कुल फ्री देने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या क्या होने वाला है। तो ये देखिए, जैसे कि आपको दिख रहा होगा, ये इनका पूरा का पूरा माइक्रोस्कोप है, ठीक है। और ये इनके लेंस हैं और ये इसकी रबड़ भी है इसके साथ। और इसके साथ जो हम एक्स्ट्रा में देने वाले हैं वो एक एल ई डी लाइट है, एल ई डी लाइट, और एक ज़ीरो पॉइंट फाइव या zero point seven zero point five lens हम इसमें डलवा दे रहे हैं और एक डस्ट प्रूफ लेंस, ये दो लेंस हम इसमें डलवा दे रहे हैं। तो ये उन्हें जो है जाने वाला है। तो आगे की अनबॉक्सिंग वीडियो जो है वो आपको सोफिया बीजी देंगे कि हाँ उन्होंने उन्हें प्रोडक्ट रिसीव हुआ या नहीं रिसीव हुआ या क्या है क्या नहीं। तो आप ऐसी हमारे चैनल पे बने रहें और फॉलो करें Asia Telecom and Z S Malik team को। धन्यवाद।
हमारे साथ है अट्ठाईस अक्टूबर की बैच, जोश से भरी हुई। जोश है कि नहीं भाई? Yes sir. बिल्कुल जोश है। हाँ। आज हमारी मॉर्निंग में क्लास काई की थी भाई? सीपीयू रिबॉलिंग की। सीपीयू रिबॉलिंग आपने किस किसने किया ये बताइए?
सबने किया।
आपने कितनी बार किया?
तीन बार।
आपने? चार बार। आपने?
तीन बार।
आपने?
तीन बार।
आपने?
चार बार।
आपने? आपने कितनी बार किया?
चार बार।
भाई सामने आवाज नहीं, थोड़ा आगे आओ।
चार बार।
चार बार किया आपने?
तीन बार।
आपने?
तीन बार।
आपने?
चार बार।
आपने?
पांच बार।
पांच बार। और ये सीपीयू आपने किया, ये फोर जी सीपीयू किया ना आपने?
Yes sir.
कोई टू जी मोबाइल का सीपीयू तो नहीं किया?
नहीं सर।
अच्छा ये बताओ, इसके पहले कौन कौन सीपीयू कर पाता था वो बताओ आप मेरे को।
कोई नहीं।
कोई नहीं पाता था क्या?
नहीं, कोई नहीं।
कौन से दिन की क्लास है आज आपकी? दूसरे दिन की। दूसरे दिन में संभव है क्या?
संभव है सर।
asiatelecom
asiatelecom join करने से संभव हो सकता है।
संभव हो सकता है asiatelecom से? आपने करके दिखाया?
हाँ,
ठीक है, पांच बार किया आपने। कौन सी स्टेंसिल से फोर जी सीपीयू किया आपने? यूनिवर्सल स्टेंसिल के। अगर यूनिवर्सल स्टेंसिल में अगर हमारी बॉल मैच करती है तो कोई भी सीपीयू आप कर सकते कि नहीं कर सकते? बात करें क्वालकॉम की, बात करें एमटी की, की है ना, बात करें जाइनक सीपीयू की, आप कोई सा भी कर सकते हैं कि नहीं कर सकते?
हो जाएगी।
एमआई का कोई सा भी सीपीयू कर सकते नहीं, बस बाल मैच होना चाहिए, है ना, डजंट मैटर कोई सा भी सीपीयू हो वो, है ना।
Yes sir.
हम हम ब्रांड वाइज किए क्या आज हमने?
Yes sir. नहीं सर।
हमने आपने स्वेपिंग कर करके किया ना, इसका उसने लिया, इसका इसने लिया, और फिर आपने रिपीट किया।
Yes sir.
कोई सा स्पेसिफिक ब्रांड ब्रांड से किया क्या हमने?
नहीं सर।
नहीं किया हमने आपने। और फिर आपकी ग्यारह बजे के बाद आपका लंच था, लंच के बाद क्लास किसके साथ थी आपकी?
देवेंद्र अग्रवाल के साथ।
devratn agrawal सर के साथ थी आपकी, है ना। तो सर के साथ आपकी किस चीज की क्लास थी आपकी?
कंपोनेंट की।
कंपोनेंट सर।
हाँ, कंपोनेंट की क्लास थी। हाँ, जो कंपोनेंट आपको बताया तो आपको डीपली में बताया कि नहीं बताया?
हाँ,
बहुत
किसी भी
आज से पहले इस तरह का डीपली पता नहीं था कभी, मतलब डायोड के बारे
डीपली सर।
तो डीपली में डीपली में हमने पूरा का पूरा उसको समझा कि नहीं समझा?
में भी, कॉइल के बारे में भी। जी सर, पूरा पूरा मतलब।
मतलब कि क्या काम होता है हमारे पीसीबी में डायोड का। बात करें अपन जिनर डायोड की, शॉर्ट की डायोड की, टीवीएस डायोड की, एक डायोड का एक नया प्रकार आपको बताया कि नहीं बताया?
जी सर।
जो दिखता किसके जैसे है, पूरा कैपेसिटर जैसा दिखता है, वो आपने फाइंड आउट किया कि नहीं है?
जी, फाइंड किया
उसका प्रैक्टिकल किया कि नहीं? आपने तीन लेग वाला डायोड भी देखा आपने और खुद आपने टेस्ट किया उसको,
जी।
Yes sir.
Test किया ना। अगर पीसीबी के बाहर उसका क्या काम है, उसकी टेस्टिंग पीसीबी के बाहर क्या होती है, पीसीबी के अंदर क्या टेस्टिंग होती है, जब वोल्टेज में लगता है तो रीडिंग क्या होती है उसकी, सारा आपने सारा आपने एनालिसिस किया कि नहीं किया?
Yes sir.
उसकी पूरी रीडिंग ली है आपने?
Yes sir.
अभी कोई भी डायोड होगा तो आपको कोई किसी प्रकार की कोई वो होगी दिक्कत होगी क्या उसको फाइंड आउट करने में?
नहीं सर।
पहले तो सर एक ही तरह का डायोड जानते थे, जीनर डायोड जो चार्जिंग में लगता था, बस उसको लगा देने का, बस उसके बाद खेला खत्म।
अच्छा,
अब तो पता चला कि डायोड क्या होता है, डायोड का कितना प्रकार का होता है।
कितने प्रकार का आता है, है ना। आज हमने एक क्रिस्टल वाला डायोड भी देखा आपने,
Yes sir.
हाँ वो तो
है? क्रिस्टल आता है उसका अंदर, वो ब्लैक नहीं होता, क्रिस्टल जैसा आता है, कांच जैसा आता है, है ना।
वो टू कलर का आता सर, Two colour.
हाँ, वो बिल्कुल ग्लास जैसा होता है, जस्ट लाइक है हमारी जो ग्लास आईसी होती है उसके टाइप का आता है, बाकी उसका आकार छोटा होता है, वो भी हमने देखा ना।
जी सर। जी सर।
जी जी
ठीक है। और उसके बाद हमने कॉइल, कॉइल के सारे प्रकार समझे ना अपन ने,
जी सर।
जी सर।
कौन कौन से प्रकार समझे हमने?
बात कोई
Buck coil, dual coil,
coil coil Coupler coil
coupler coil.
अच्छा, इसके पीसीबी के बाहर अगर इसकी टेस्टिंग होगी तो क्या टेस्टिंग होगी और पीसीबी के अंदर क्या टेस्टिंग होगी?
बाहर बीप देगा सर।
वो वो क्लियर रेंज करने की जरूरत नहीं, तो दोनों की टेस्टिंग की कि नहीं है आपने बताओ मेरे को।
जी जी।
मतलब एक भी ऐसा बच्चा इस क्लास में अभी ऐसा बाकी है जो कंपोनेंट में दिक्कत है उसको यहाँ कंपोनेंट समझ या कंपोनेंट की रीडिंग नहीं निकाली
नहीं सर।
नहीं सर।
हर चीज को एनालिसिस किया है ना?
Yes sir.
बच्चे ने यहाँ के किया कि नहीं किया?
Yes sir.
अभी कोई कंपोनेंट में फंसेंगे क्या?
नहीं सर।
है ना? बात करें हम रजिस्टर की, बात करें हम थर्मिस्टर की, बात करें हम कैपेसिटर की, बात करें हम कॉइल की, बात करें हम डायोड की, कहीं भी फंसेंगे क्या हम?
नहीं सर।
किसी भी किसी भी एंगल से हमको कोई प्रॉब्लम आ सकती है?
नहीं सर।
कोई सी भी हो, कोई सी भी पी सी बी हो,
इस, इस, अभी तक जितना कुछ बताया गया इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है सर।
इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
इतना सर डीप नॉलेज मिला कंपोनेंट के बारे में जो पहले कभी पता नहीं था। मेरे को पता नहीं था टी वी एस का एक डायोड भी आता है। मैं उसके नाम सुनने के बाद पता चला ये एक डायोड है।
सर बढ़िया है, बस बहुत बढ़िया लग रहा है। asiatelecom में आए हैं, काम का पूरा समझ आ रहा है, रिपीट से प्रॉपर पता लग रहा है।
नहीं तो जो जो भी आपकी दो दिन में क्लास हुई है, ऐसा कोई बच्चा है क्लास में कि उसको समझ में नहीं आया हो?
नहीं, नहीं सर।
ऐसा कोई बच्चा है?
नहीं, नहीं,
नहीं सर। मेरा कैमरा नहीं जा पा रहा, थोड़ा आगे आएंगे आप? आप तक कैमरा नहीं जा पा रहा है मेरा।
अच्छा सामने आ जाओ
आप, थोड़ा सामने आके बताइए।
सबसे जूनियर वही है सर।
थोड़ा आगे आइए, आइए आइए आइए।
हाँ सर।
चलो। हाँ, थोड़ा अपना नाम बताइए।
Awadhesh Pandey sir.
Awadhesh Pandey, where in from, कहाँ से हो आप?
यू पी से सर।
यू पी से हो। अवधेश, इसके पहले आप क्या करते थे इस लाइन में?
सर इसके पहले मैं तीन साल से रिपेयरिंग कर रहा हूँ, बट कंपोनेंट तक का नॉलेज नहीं था। सही फोल्डर लगा दो, चार्जिंग जैक लगा दो, यही सब होता था।
अभी तुमसे मैं बात करूँ कि अगर मेरे को रजिस्टर ढूंढ के बताओ,
तुरंत ढूंढ दूंगा सर, कोई दिक्कत नहीं है।
मेरे को रजिस्टर के बाद किसी भी रजिस्टर की मुझे वैल्यू निकाल के बताओ।
निकाल दूंगा सर, कोई आराम से।
निकाल दोगे आप? उसके बाद मैं डायोड बताऊंगा कि कितने प्रकार के भी डायोड है, मेरे को फाइंड करके बताओ। तो आप लिस्ट बना के दे सकते हो कि नहीं दे सकते हो?
बिल्कुल सर, बना के दे सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है।
मतलब कोई दिक्कत आएगी क्या?
नहीं सर।
किसी लेवल की कमी है क्या टीचर ने आपको समझाने में?
नहीं सर, बहुत अच्छे से समझा।
बताओ मेरे को, किसी भी लेवल की कमी की है?
नहीं सर, नहीं सर,
है ना। और अगर मैं बात करूं कैपेसिटर की, तो कैपेसिटर का फाइंड आउट करके कैपेसिटर का काम क्या होता है, कैपेसिटर की टेस्टिंग क्या होती है, कहां पे कितना जी आर आना चाहिए, हमको बक कॉइल बूस्ट कॉइल पे कितना जी आर आना चाहिए, ये सब बता देंगे कि नहीं बताएंगे?
जी सर बता देंगे। देव देव सर ने बहुत अच्छे से बताया सर, एकदम डिटेल में बिल्कुल सर, उनका समझाने
सटीक बताया कि नहीं बताया? सटीक जो उन्होंने बताया वो उसकी आपकी प्रैक्टिकल की क्लास थी। कितने घंटे की क्लास थी अभी प्रैक्टिकल की? पांच बजे आपको छोड़ा, तीन घंटे हो रहा है, आठ बजे, आठ बज के पांच मिनट हो रहे हैं, है ना?
तीन घंटे।
आठ बज के पांच मिनट हो रहे हैं, तो तीन घंटे प्रैक्टिकल कब मिल रहा है आपको? शाम को। और तीन घंटे प्रैक्टिकल कब मिल रहा है? सुबह। सुबह का क्लास का टाइम आठ बजे से ग्यारह बजे का है और बीस मिनट का हमारा ब्रेक है। ब्रेक किस, किस लिए होता है बताइए आप?
खाने के
लिए। ब्रेक काय के लिए होता है?
खाना खाने के लिए।
खाना भी जरूरी है ना भाई, है ना?
जी,
खाने का ब्रेक होता है, उसके बाद सडनली क्लास होती है सर की, है ना?
यस सर,
उसके बाद जैसे आपकी क्लास होती है बारह, फिर वो आपकी जो होती है इलेवन थर्टी या इलेवन फोर फाइव के बाद आपकी क्लास होती है सीधे पाँच बजे तक, और पाँच बजे के बाद इधर आते हो आप, तो इधर भी प्रैक्टिकल मिलता है ना, तीन घंटे का सुबह और तीन घंटे का शाम को, छह घंटे का प्रैक्टिकल मिलता है।
हाँ, Yes sir,
है ना? छह घंटे का प्रैक्टिकल और छह घंटे की क्लास किसके साथ होती है आपकी?
सर मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ, आपको ये बताना चाह रहा हूँ सर, जो इंडिया में इंस्टीट्यूट है वो खाली पाँच घंटे की उनकी क्लास होती है। कितने घंटे की?
पाँच घंटे।
ओवरऑल पाँच घंटे की क्लास होती है, बारह से पाँच की। उसके बाद आपको नमस्ते कर देते हैं। यहाँ आपको पूरा टाइम मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है? छह घंटे आपका खाली प्रैक्टिकल, पांच घंटे आपकी दूसरी चीज एक्सप्लेन कर रहे हैं वो अलग है।
प्रैक्टिकल,
और ऐसा करते हैं कि मतलब आज किसी की क्लास ले ली, उसका प्रैक्टिकल चार दिन बाद देंगे?
नहीं सर,
तत्काल तत्काल
तत्काल साथ साथ मतलब ये थ्योरी के साथ प्रैक्टिकल एकदम साथ साथ।
चलो मैं दूसरे बच्चे से नहीं पूछना चाहूंगा, ऐसा बच्चा भी कोई क्लास में है कि जिसको रजिस्टर, कैपेसिटर और रिबॉलिंग करना नहीं आया हो? है बताओ, कोई है बच्चा एवरीवन, उधर से आवाज नहीं आ रही, बताइए, आवाज नहीं आ रही उधर से?
ऐसा कोई नहीं, कोई नहीं सर।
नहीं सर।
कोई है क्या बच्चा ऐसा?
नहीं सर।
किसी को कोई दिक्कत है इसके अंदर?
कोई दिक्कत नहीं।
चलिए ठीक है। और कल हमारी क्लास काई की होने वाली है? Live four G I C mount remount I C निकालने और लगाने की क्लास।
Live four G, live four G
हम लाइव सेट से, चालू सेट से आईसी निकालेंगे और वापस उसको लगाएंगे, है ना, और उसका Review देंगे हम रात को, रात को इसी टाइम।
लगाएंगे सर, हाँ जरूर लगाएंगे कल। कल।
भाई मिलोगे ना इस टाइम रात को?
हाँ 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 सर, बानो गुजरात से।
नाम बता दो आपका। भानु गुजरात से। भानु, जनता तुमको देख रही है भैया, कल मेरे को आपका मोबाइल चालू चाहिए लाइव।
हाँ दिखाऊंगा ना मैं चालू।
बिल्कुल बताओगे?
हाँ बताऊँ।
कॉन्फिडेंस है?
हाँ।
सब सब बताएंगे? कौन कौन बताएगा कल?
Yes sir.
सब चालू करके बताएंगे मोबाइल। चलिए ठीक है, okay, thank you very much.
तो दोस्तों ये हमारी डे टू की क्लासेस है, जिसमें C P U, M M C, power जो भी डे वन में हम करवाते हैं वो रिपीट करवाते हैं। हम रिबॉलिंग में कोई कसर नहीं छोड़ते। हम कभी ये नहीं देखते हैं कि स्टूडेंट एक बार रिबॉल करके सेटिस्फाई, कभी आप सेटिस्फाई आप बाहर से हो सकते हैं पर अंदर से नहीं, तो इसलिए हम रिबॉलिंग उनसे बार बार करवाते रहते हैं। और रिबॉलिंग एक ऐसा कंटेंट है जिसमें आप जितनी प्रैक्टिस करें उतना कम है। और हमारा मेन जो फोकस है वो यूनिवर्सल से है। देखिए आप जो स्टेंसिल्स होती है उनसे तो आप रिवॉल्व कर सकते हैं, पर अगर आप यूनिवर्सल से आपका हाथ जम जाता है तो फिर आपको कोई भी किसी भी आईसी को आप दे दें तो आप उसे रिवॉल्विंग कर सकते हैं। आप देखिए कि यहाँ पे सारे स्टूडेंट ही यूनिवर्सल से ही सीपीयू को रिवॉल्व कर रहे हैं और अगले दिन इनकी live four G power I C का क्लासेस हैं, जिसमें आप देखेंगे कि हर स्टूडेंट, और ये सारे स्टूडेंट दोस्तों कहने को तो पाँच दस दस साल के एक्सपीरियंस के हैं, पर ये इनका एक्सपीरियंस सिर्फ चार्जिंग कनेक्टर निकालने लगाने के अलावा और कुछ नहीं रहता है। और हल्के फुल्के यूट्यूब वीडियो देखकर ये आते हैं और सिर्फ जंपर लगा के अपना काम चलाते थे। तो इनका एक्सपीरियंस चिप लेवल पे बिल्कुल ज़ीरो है।
तो आप देखेंगे ये हमारी थ्योरी क्लासेस है जिसमें हम इनको डीपली लेवल पे कनेक्टर को बहुत जो इनको समझ में आओ उस लेवल के हिसाब से उनको एक्सप्लेन करते हैं। और हमारा जो एक्सप्लेन करने का तरीका होता है वो थोड़ा डिफरेंट होता है, ये स्टूडेंट यहाँ आके जान पाता है। और बाकायदा जो भी कंपोनेंट, दोस्तों हमारा काम ज़्यादा थ्योरिकल नहीं, हमारा काम ज़्यादातर पूरा ध्यान हमारा प्रैक्टिकल होता है। कंपोनेंट भी हम उनको इस तरह से समझाते हैं कि जो हम आ, खुद प्रैक्टिकल में चेक करते हैं या फॉल्ट फाइंडिंग में हम ढूंढते हैं, उस तरीके से उसको हर एक कंपोनेंट को चेक करना है, क्यों लगा है, कैसे लगा है, क्या काम कर रहा है, कितना क्या अगर आएगा तो उस पर वोल्टेज क्या काम करेगा, वो कितना ज़रूरी है, जंपर मार सकते हैं कि नहीं मार सकते हैं, उसको निकाल के फेंकना है, क्या वो इम्पोर्टेंट है। तो उसकी हर एक अहमियत, मतलब उसे बारीक से बारीक छोटी से छोटी चीज़ स्टूडेंट को बताई जाती है। किस कंपोनेंट पे आप फ्रिक्वेंसी चेक कर सकते हो, किस पर वोल्टेज, सारी की सारी चीज़ें हैं, जी are series है कि पैरेलल है, तो सारी चीज़ें यहाँ बताई जाती हैं, कौन सा कैपेसिटर इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं।
तो आज हमारी सेकेंड डे की क्लास है, कॉम्पोनेंट की क्लास ही हुई थी। सुबह रिबॉलिंग ही चल रहा था, अभी इवनिंग का टाइम है और चल रहा है हमारा यहाँ पे कॉम्पोनेंट, क्योंकि आज हमारी कॉम्पोनेंट की क्लास ख़त्म हो गई है। रजिस्टर, कैपेसिटर, डायोड, कॉयल, ये सारे क्लास ख़त्म हो गई। क्या चेक कर रहे हैं अभी आप?
डायोड।
डायोड चेक कर पा रहे हैं? चलिए, आप क्या चेक कर रहे हो? डायोड की चेकिंग सारी कुछ पता है?
सर मेरा हाँ हाँ मेरा डायोड का चेकिंग ख़त्म करके मैं मेरा नोट बना रहा हूँ।
सब कुछ लिखा हुआ है, नोट बना रहे हैं। ओके, ये जो आपने लिखा हुआ है ये सारे क्लास में लिखा था, अब वो लाइव प्रैक्टिकल में मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है?
जी सर। जी मिल रहा है सर।
मिल रहा है।
थोड़ा मुंह से बोलोगे क्या कुछ किया मेरे पास?
चलिए, ये जो आप क्या कर रहे हैं अभी?
सीरीज
डायोड चेक कर रहे हैं सर।
डायोड चेक कर रहे हैं, चेक कर पा रहे हैं?
लाइव हो जाए तो
जी सर।
सीरीज में लगा, पैरेलल में लगा, क्या काम करता है, सारा कुछ पता चला यहाँ पे?
जी सर।
ओके,
कोई सा भी चेक करो ना। हाँ चेक करो, रजिस्टर चेक करो, रजिस्टर रजिस्टर।
क्या कर रहे हैं?
सर डायोड चेक कर रहे हैं।
डायोड चेक कर रहे हैं। आज हमारा कॉम्पोनेंट क्लास खत्म हो चुकी है, तो समझ में आ रहा है जो सर ने पढ़ा वो मिल रहा है?
बिल्कुल सर। हाँ सर, मिल रहा है सर।
ओके, क्या कर रहे हैं आप? ये जो चेकिंग लिखाई गई सारी, ये सब प्रैक्टिकल में मिल रहा है आपको?
सर डायोड सर प्रैक्टिकल में ही कर रहे हैं सर, समझ में आ रहा है सर।
समझ में आ रहा है?
उसका वोल्टेज निकाल कर ही चेक कर रहे हैं।
ओके, क्या कर रहे हैं अभी आप?
डायोड चेक कर रहे हैं सर।
डायोड चेक कर रहे हैं? डायोड और कॉइल, और हमारा सारे कंपोनेंट की क्लास आज खत्म हो गई है। क्या कर रहे हैं अभी आप?
डायोड चेक कर रहे हैं सर।
डायोड चेक कर रहे हैं, चेक कर पा रहे हैं?
हाँ हाँ बिल्कुल।
हम्म क्या कर रहे हो अभी?
सर डायोड और कॉइल चेक कर रहा हूँ।
डायोड और कॉइल चेक कर रहे हैं।
जी सर।
ये जो नोट्स बनाए हैं ये सारा कुछ क्लास में लिखा गया अभी बना रहे हैं?
जी सर, क्लास में लिखा गया, यहाँ पे प्रैक्टिकल हो रहा है।
प्रैक्टिकल मिल रहा है सारी चीज़ें?
जी सर, सारी चीज़ें बहुत बढ़िया था।
कैसा लग रहा है क्लास अभी? समझ में आ रही सारी चीज़ें?
जी सर।
ओके, क्या कर रहे हैं आप?
डायोड चेक कर लो।
डायोड चेक कर रहे हैं। ये जो आपने नोट्स बनाए समझ में आ रहा है?
नहीं लिखा सर।
आप क्या कर रहे हैं?
Sir diode checking.
Diode check कर रहे हैं, चेक कर पा रहे हैं डायोड?
हाँ।
क्या कर रहे हैं आप?
कॉइल चेक कर रहे हैं सर।
कॉइल चेक कर रहे हैं। आप क्या चेक कर रहे हो?
डायोड और कॉइल।
समझ में आ रही सारी चीजें जो पढ़ाया जा रहा है? ऐसा ज्यादा हार्ड तो नहीं लग रहा है?
नहीं।
इजी वे में समझ में आ रहा है? क्या कर रहे हैं अभी आप?
सर डायोड टेस्टिंग कर रहे हैं।
डायोड की टेस्टिंग कर रहे हैं। समझ में आ रही सारी चीजें?
हाँ सर, पूरा समझ में आ रही है।
समझ में आ रहा है कैसे चेक करना है, क्या जी आर आना चाहिए, कितनी वैल्यू आनी चाहिए?
डायोड पूरा क्लियर हो गया अभी सर।
कंपोनेंट क्लियर है?
हाँ, पूरा क्लियर हो गया।
आप क्या कर रहे हैं?
सर पी सी बी को क्लीन करके डायोड ढूंढने वाले हैं।
डायोड चेक कर रहे हैं अभी?
जी सर।
चलिए ठीक है। आप क्या कर रहे हो?
डायोड टेस्टिंग कर रहे हैं सर।
डायोड टेस्टिंग कर रहे हैं। दो दिन की क्लास हुई, समझ में आ रही सारी कंपोनेंट?
बिल्कुल सर, पूरा।
कोई कोई डाउट है तो समझ बताया जा रहा है?
जी सर, बिल्कुल बताया जा रहा है।
ऐसा तो नहीं कि एक बार पूछने के बाद नहीं बताया जा रहा है?
नहीं सर,
ओके, चलिए करिए। क्या कर रहे हैं आप?
सर डायोड कर रहे हूँ चेक।
डायोड चेक कर रहे हैं?
हाँ जी हाँ जी।
समझ में आ रही सारी चीजें?
हाँ जी हाँ जी सर।
कोई डाउट है तो क्लियर हो रहा है?
नहीं हो रहे हैं सर, हो रहे हैं।
ओके, आप क्या कर रहे हो?
डायोड चेक कर रहे हैं।
समझ में आ रही है?
जी।
कंपोनेंट समझ में आया?
जी सर।
चलिए, आप क्या कर रहे हैं?
सर मैं जो मैं डायोड चेक कर लिए हैं और कॉइल भी सारी चेक कर ली।
कॉइल भी चेक कर रहे हैं और जो कंपोनेंट बचे ओवरऑल आप वो भी चेक कर लीजिए।
जी सर, वो कुछ कल कर लीजिए।
ओके, आप क्या कर रहे हो?
बक कॉइल चेक कर रहे हैं सर।
बक कॉइल चेक कर रहे हैं?
जी।
सारी चेक करते हुए आ रही है?
जी जी।
कितना उसमें रीडिंग आना चाहिए, क्या वोल्टेज, क्या वैल्यू आना चाहिए, सब कुछ पता चल रहा है?
जी।
ओके, आप क्या कर रहे हैं?
कॉइल चेक कर रहे हैं।
कॉइल चेक कर रहे हैं, कर पा रहे हैं? कंपोनेंट की क्लास दो दिन की कैसी रही ओवरऑल?
बहुत अच्छी रही।
समझ में आ रही सारी चीजें? जो सर पढ़ा रहे हैं वो प्रैक्टिकल में मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है?
हम कर रहे हैं ना।
जी जी, चलिए चलिए ठीक है, करिए।
सब मिलेगा।
आप क्या कर रहे हो?
सर डायोड चेक कर रहे हैं।
डायोड चेकिंग में आ रही है? डायोड पहचान में आ रहा है?
हाँ सर।
उसके काम क्या है, सब कुछ बताया गया है क्लास में? ओके, चेक करिए। आप क्या कर रहे हो?
कॉइल चेक कर रहा हूँ।
कॉइल चेक कर रहे हो। कॉइल का काम क्या है, क्या कैसे लगा रहता है सीरीज में, पैरेलल, सब कुछ चेक कर पा रहे हैं? ओके, आप क्या कर रहे हो?
डायोड चेक कर रहा हूँ।
डायोड चेक कर रहे हैं। डायोड का काम क्या है, डायोड प्रोटेक्शन में क्या कैसा सब कुछ बताया गया है?
हाँ हाँ सर।
चेक कर पा रहे हो, पहचान पा रहे हो?
हाँ सर।
ओके। आप क्या कर रहे हैं?
डायोड चेक कर रहे हैं सर।
डायोड चेक कर रहे हैं। चेकिंग समझ में आ रही है?
जी सर।
पहचान समझ में आ रही है, काम उसका?
जी सर आ गया।
ओके। आप क्या कर रहे हो?
सर डायोड चेक कर रहे हैं।
डायोड चेक कर रहे हैं।
हाँ जी।
चेक कर पा रहे हैं?
हाँ।
आप
डायोड चेक कर रहे हैं।
डायोड चेक कर रहे हैं, समझ पहचान में आ रहा है?
हाँ।
उसके काम क्या करता है वो सब कुछ पहचान में आ रहा है? ओके। आप आप क्या कर रहे हो?
डायोड चेक कर रहे हैं।
डायोड चेक कर रहे हैं।
हाँ सर।
चलिए। आप क्या कर रहे हो?
सर बक कॉइल चेक कर।
बक कॉइल चेक कर रहे हो?
जी सर।
इसके बारे में आज अभी इससे पहले पता था बक कॉइल क्या होता है, काम क्या होता है?
नहीं,
नहीं पता था। अभी अभी पता कर लेंगे।
बिल्कुल।
तो ये हमारी आज 2nd दिन की क्लास, कॉम्पोनेंट की क्लास खत्म हुई है। ऐसे ही डेली मिलेंगे डे बाय डे। कल इनका जो भी सेक्शन होगा हम आपको डेली क्लास लाइव दिखाएंगे। Thank you.
तो आप देख सकते हैं ये सब आपको asiatelecom में देखने को मिलेगा। तो ज्वाइन करें asiatelecom बेहतर फ्यूचर के लिए। आप देख सकते हैं कि ये जो हमारी थ्योरी क्लास दिन में हुई थी उसी की प्रैक्टिकल क्लासेस हैं, जिसमें स्टूडेंट के पास हमने उनको चेकिंग के लिए ख़ुद से एक सैमसंग के लेटेस्ट बोर्ड, एक शाओमी का लेटेस्ट बोर्ड और हमने और भी मोबाइलों के लेटेस्ट बोर्ड दिए हुए हैं। बोर्ड हम अपनी तरफ से खुद भी देखते हैं, तीन तीन चार चार बोर्ड हम इनको देते हैं। उसके अलावा ये अपनी तरफ से भी बोर्ड लाते हैं। हम स्टूडेंट को कभी मना नहीं करते हैं, वो किसी भी बोर्ड में इसको चेक कर सकते हैं, बट हम कभी बिलीव नहीं करते पुराने बोर्ड में चेक करने का। तो जितने लेटेस्ट से लेटेस्ट हो वो कंपोनेंट हमारा ज़्यादा फोकस रहता है, ये सीखें। और इनको हम हमेशा टारगेट में रखते हैं। टारगेट ये से कि अगर इनने आज हमने इनको कैपेसिटर बताया तो कम से कम इनको हर सेक्शंस के कैपेसिटर चेक करना है, सीरीज़ है या पैरेलल है, किधर लगे हैं, किस सेक्शन में लगे हैं, कौन से इंपॉर्टेंट है, बाकायदा डायग्राम खोल के इनको सारी चीज़ें चेक करना, ये इनके टारगेट में रहता है। और उसको निकालना फिर लगाना, तो ये एक दिन में अगर ये क्लियर हो जाए इनका तो हमारे लिए भी आसान होता है। इनको नेक्स्ट जब हम इनसे सेक्शंस करवाएंगे तो इनको नेक्स्ट सेक्शंस करने में काफ़ी आसानी जाती है।
तो आपको ये देखकर और अच्छा लगा होगा कि एक इंस्टीट्यूट बैकअप को भी सपोर्ट दे रहा है ना, मतलब पुराने स्टूडेंट को भी बुला रहा है, सपोर्ट दे रहा है। लास्ट डे क्या करके गए आप?
लास्ट डे हम लोगों ने डबल डेकर सी पी यू को मतलब जो है निकाले और उसके बाद रिबॉल भी किए, उसको लगाए भी पूरा पूरा।
प्रोसेस पूरा लास्ट डेट आपने क्या किया?
Sir dual decker C P U.
Dual decker C P U आपने रिबॉलिंग और रिबॉलिंग किया, निकाला, क्लीन किया, वो मैटर समझ में आई आपको?
बिल्कुल सर।
सी पी यू भी किया। लास्ट डे क्या करके गए?
लास्ट डबल डेकर किया है।
डबल से लास्ट डे क्या करके गए?
सर डबल डेकर किया लास्ट में।
डुअल डेकर किया ना आपने। लास्ट डे क्या किया?
डबल
डबल डेकर C P U करके गए। चाहता हूँ आखिरी दिन आपने क्या किया?
Sir double decker
double decker C P U. और इंडिया का नंबर वन इंस्टीट्यूट कौन है?
तो कैसा
रिबॉल करके लगाना है, क्लीनिंग प्रोसेस, फिर
ये सारी चीज की ये आपने किया, सारे स्टूडेंट ने की?
सब
सब स्टूडेंट ने। आज आपने क्या किया आज के दिन बताओ?
सर डबल डेकर किया मैंने, ओपनिंग, क्लीनिंग और रिबॉलिंग।
बहुत अच्छे किया आपने। पहले आप पूरी क्लास में पहले थे जिसने सबसे पहले डन किया।
बिल्कुल।
आज आपने क्या किया आज के दिन में बताइए?
सर आज हमने डबल डेकर किया सर।
डबल डेकर किया आपने। आप मेरे साथ दिन आज आपसे क्या करवाया गया?
डबल डेकर जो होता है उसको निकाल के रिवॉल्व करके वापस
पूरी क्लीनिंग प्रोसेस करवाई। आप मेरे साथ ने क्या किया आज के दिन?
Sir dual decker.
Dual decker C P U आपने क्या क्या किया उसमें बताइए?
सर डुअल डेकर निकाल के फिर लगाए,
मतलब उसका रैम क्लीन करके और उसका सी पी यू और किस स्टेंसिल से किया आपने?
यूनिवर्सल।
यूनिवर्सल प्रैक्टिकल करने मिलता है कि नहीं मिलता?
यस सर, बिल्कुल मिलता है।
आज आपने क्या किया कर?
Dual decker C P U.
Dual decker C P U किया यहाँ पर, या आपने खुद किया खुद से?
यस सर, खुद किया।
आपने क्या किया आज के दिन का बताओ?
आज मैं आज double decker
double decker C P U कर रहे हैं आप, और वो भी किससे किया आपने? यूनिवर्सल स्टेंसिल से।
Yes sir, universal.
ऐसा कुछ आपने आज आखिरी दिन क्या किया? आज आखिरी
सर आज आखिरी दिन था सर, हम सब ने ना dual decker C P U sir RAM और सी पी यू उतार के दोबारा लगाया है सर सभी बच्चों ने।
और आज आपने क्या किया?
सी पी यू उतार दिया था।
आज Dual C P U किस कौन सी तारीख को आए थे?
sir dual C P U. सर हम ट्वेंटी फाइव पर।
कौन क्या किया आज के दिन बताइए बस।
सर हमने ड्यूल डेकर किया सर।
डुअल डेकर किया आपने। मेरे साथ में
इंडिया का सबसे नंबर वन इंस्टीट्यूट। Thank you दोस्तों।